साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण आज लगेगा। ये ग्रहण सुबह दस बजकर शुरू हो जाएगा, जो दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त होगा। ये सूर्य ग्रहण पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। सूर्य ग्रहण एक महत्वपूर्ण खगोलीय घटना है। इसके प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव प्रकृति, जीव जंतु और मनुष्य पर भी पड़ते हैं। यही वजह है कि ज्योतिषी ग्रहण काल के दौरान कुछ सावधानियां बरतने की सलाह देते हैं। सनातन महर्षियों के अनुसार ग्रहण काल को शेषनाग की हलचल माना जाता है और इससे हमारे आसपास की हर चीज प्रभावित होती है। आइए बताते हैं कि साल के आखिरी सूर्य ग्रहण के समय क्या करें और क्या ना करें। बताया जाता है कि इस समय खान पान वर्जित होता है, इसके अलावा सोना नहीं चाहिए और कोई भी मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए, कोई भी शुभ कार्य नहीं करने चाहिए और सूर्य ग्रहण को नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए। जो चश्मे बनाए गए हैं ग्रहण को देखने के लिए, उन चश्मों का इस्तेमाल करना चाहिए, वरना आंखों पर इसका असर पड़ सकता है। और ये ग्रहण कहाँ कहाँ आज दिखने वाला है ये भी हम आपको बता रहे हैं। सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर 2021 दिन शनिवार को लगने जा रहा है, जो अंटार्कटिका, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका में दिखाई देगा। इस ग्रहण को भारत में नहीं देखा जा सकता, लेकिन नियम का जो पालन है वो ज्योतिष लगातार कहते हैं कि करना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार भले ग्रहण में सूतक के नियम माने नहीं होंगे, लेकिन सूर्य ग्रहण का कुछ ना कुछ प्रभाव अवश्य होता है, इसलिए सूर्य ग्रहण के दौरान विशेष सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है।